नमस्कार दोस्तों पाथफाइंडर पर आप सभी का स्वागत है दोस्तों रशिया यूक्रेन वार जो फेबरी दो हजार बाईस में शुरू हुआ लगभग दस महीने इस वार को हो चुके हैं और ये खतम होने का नाम नहीं ले रहा अगर रियोटर्स की तरफ से estimated losses की हम बात करें तो death लगभग 28,000 लोगों की मृत्ती हो चुकी है इस वार में 53,616 लोग non-fatal injuries से जूज रहे हैं जिनको non-fatal injuries हुई हैं displacement की बात करें तो लगभग 1.4 crore people have been displaced एक जगह से दूसरे जगह displaced किये जा चुके हैं अगर buildings destroyed की बात करें तो लगभग 1.5 lakh buildings 1.4,000,000 कांकड़ा दिया गया है approximately इतनी buildings destroyed हुई है, ruin हुई है और अगर property damages की बात करें in amount of money तो dollar 35 trillion करोर की property damage हुई है इस वार में और अभी भी इसका अंत होता नहीं दिख रहा एक और नया मुद्दा निकल कर आया है विच इस dirty bomb क्या है ये dirty bomb? क्या Ukraine इसका इस्तमाल करने वाला है? रश्या के विरूद इसी के बारे में आज हम डीटेल में बात करने वाले हैं यूज देख लेते हैं What is dirty bomb and why is Russia talking about one now? रश्या इसके बारे में क्यों बात कर रहा है? क्या है dirty bomb? Majorly आज यही समझने का प्रयास करेंगे But before we move forward आप मुझे follow कर सकते हैं टेलिग्राम चानल्स पर For all my class updates, schedules and PDFs आप मुझे follow कर सकते हैं आप पर भी दोस्तों मेरी सभी special classes or plus courses के लिए enroll करने के लिए आपको सिर्फ मेरा code यूज करना है NDLIVE10 समझते हैं कि actually में news में क्या दिया हुआ है क्या है news and then we'll understand about dirty bomb also So Russia के latest advocacy campaign में जो वो कर रहा है जिसमें वो बता रहा है कि कि वो invasion क्यों कर रहा है उक्रेन पे Moscow ने कहा है कि अभी वो एक्यूज कर रहा है बेसिकली कीव को कीव उक्रेन की जो राजधानी है कि वो they might be planning to use so-called dirty bomb जो कि एक conventional explosive device है lays with toxic nuclear material ठीक है क्या है उसको मैं आपको आपको डीटेल में समझाती हूँ कीव and its western allies जो भी है वो ही कह रहे है कि इसमें कोई सच्चाई नहीं है in accusations में and that the idea that Ukraine would poison its own territories patently absurd मतलब अगर dirty bomb का इस्तमाल करना है और ये कहना ये सोचना भी Russia की तरफ Moscow की तरफ से कि Ukraine Russia को नुकसान पहुचाने के लिए अपनी ही territories को intoxicate कर देगा an escalation of its own यहां पर यह भी आरोप लगाया जारा है Russia पर की हो सकता है Russia कुछ ऐसा प्लान कर रहा हूं जिसको justify करने के लिए Russia इस तरह के you know accusations लगा रहा है on Ukraine चलिए क्या है dirty bomb पहले ये समझ लेते है dirty bomb इसका मतलब इसका मतलब इक तरह से like dynamite and radioactive materials इस explosive में conventional explosive में dynamite or radioactive materials होते है जैसे uranium etc जो की काफी cheaper होते है और easier होते है ट्रांसपोर्ट करने में जब इनको nuclear weapon से compare किया जाए तो यह नॉट नॉट नॉट्लियर वेपन आस पर से बट यह दस हाव दाइनमाइट or radioactive materials in them तो dirty bomb है जब इनको explode किया जाएगा तो इसके अंदर का जो भी material होता है वो scatter करता है through the air हवा में फैल जाता है और यह जो radioactive materials है uranium etc uranium cobalt etc तो यह क्या करेंगे यह radioactive materials को पहला देंगे हवा में जिनको इन्हेल करने पल पर लोगों को परिशानिया होंगी समस्या होंगी now यह dangerous है लेकिन यह destructive नहीं है nuclear bomb की तरह खतरनाक है लेकिन यह जो atom bomb वाला destruction है वो नहीं करता है ठीक है इसी की allegation लगाई जा रही है इसका इस्तमाल क्यों किया जाता है so basically जो intention है dirty bomb को use करने की is to cause panic जनता में panic create करना उन में डर पहलाना की मतलब वो डर जाये डर के भगदड मचे इस तरह की situation आ जाये लोग panic हो जाये rather than creating actual physical damage actually में जो भी land area है जो भी जगाएं है या वो affect नहीं होंगी लेकिन panic situation create हो जाएगी उसका उदेश majorly यही होता है hence it is also usually referred to as a weapon of mass disruption इसको weapon of mass disruption कहा जाता है as opposed to a weapon of mass destruction which are nuclear bombs यह nuclear weapons जो होते हैं which is the case for nuclear explosions ठीक है now क्या यह dangerous है this is a very very important question so पहली चीज़ क्योंकि यह disruptions कर रहा है यह लोगो में panic create कर रहा है तो इस नोट more of a physical nuclear bomb kind of a thing और weapon जो की bomb फटेगा और लोग तितर बितर हो जाएंगे वो नहीं हो रहा है लेकिन यह क्या है psychological bomb की तरह काम कर रहा है psychological weapon है जो भी scattered material होगा explosion के बाद वो depend करेगा बहुत सारे factors पे such as wind at that time at the time of the blast कि वो कितनी दूर तक जा सकता है अगर radioactive जो spread है जो निकलेगा इस bomb से after the explosion अगर वो इन्हेल किया गया है लोगों के द्वारा to certain extent तो यह हानिकारक हो सकता है previously there is no record of successful dirty bomb explosion anywhere in the world अभी तक दुनिया में हमारे पास कहीं पर भी इसका successful explosion होना इसका इस्तमाल होने का कोई proof नहीं है however बहुत सारे attempt जो किये गए हैं dirty bomb को explode करने के वो फेल हुए है now कितना damage यह create कर सकता है यह देख लेते हैं तो security experts का कहना है कि majorly वो किस तरह से उनका जो चिंता का विशय है यह है कि एक form of terrorist weapon है जो की use किया जाएगा cities पे to create havoc among the civilians मतलब ढराना उनको ढराने के लिए panic situation create करने के लिए rather than as a tactical device ना कि a tactical device जो इस्तमाल किया जाता है by the warring parties जो लड़ रहे हैं युद वो आपस में conflict को खतम करने के लिए conflict में tactical device use करते है इसकी जगा civilians को target किया जाएगा through this kind of a bomb experts का ये भी कहना है कि इसके immediate health impact के लगात करे तो हो सकता है वो काफी सीमित हो since most of the people in the affected area would try to, you know, would be able to escape क्योंकि जहां पर ऐसा लगेगा कि एसा होने के you know, manshah है ऐसा हो सकता है कि यहां पर इसका इस्तमाल किया जाएगा तो लोग कोशिश करेंगे वहां से escape करने कि उस जगा से दूर जाने की wind कहां तक उसको ले जा पाएगी that is a different story altogether क्या कितनी wind होगी वो सब भी affect करेगा तो immediate health effect अगर impact की हम बात करें तो शायद वो बहुत सीमित होगा ठीक है ना जब तक की लोग lethal doses of radiation experience करेंगे उससे पहले वो निकल जाएंगे उन जगाओं से लेकिन इसका जो economical damage होगा जो economical honey पहुचा सकता है वो बहुत जादा massive हो सकती है क्योंकि लोगों को evacuate करना from the urban areas and even the abandoned whole cities पूरे के पूरे शेहरों को खाली कर देने का प्रभाव जो economical प्रभाव पड़ेगा वो बहुत massive हो सकता है तो इस more on the psychology than the physical damage it is creating and the economical damage it would create so this is what dirty bomb is and its effects are now Russia ने क्या एलज किया Russia के क्या आरोप है तो यहाँ पर एक letter भेजा गया है रश्या के द्वारा जिसमें allegations लगाई गई है कीव पर कि वो मतलब United Nations में भेजा गया Monday को और जो diplomats है उनका कहना है कि रश्या ने plan किया है कि वो इस issue को ए closed meeting में उठाने वाले है security council के साथ उनको यह उठानी थी basically यहाँ मैं आपको बता दू जो head है रश्या के nuclear biological and chemical protection troops Lieutenant General Igor Kirilov उन्होंने कहा media briefing में कि Ukraine का जो उठ्देश है ऐसा attack करने का is basically to blame Russia मतलब रश्या को blame करने के लिए ऐसा attack plan कर सकता है Ukraine The aim of provocation would be to accuse Russia of using weapons of mass destruction उठ्देश क्या हो सकता है कि भई आप mass destruction के weapons use करें उसके बदले में हम इसा use करें तो उसका ये उद्देश हो सकता है by that means to launch a powerful anti-russian campaign in the world जिससे वो क्या होगा एक anti-russian campaign को बढ़ावा देने की already हम जानते है विश्रमेस में ऐसा campaign चल रहा है पर इसको और जादा एक तरह से catalyst की तरह काम कर सकता है और जादे इसको बढ़ा सकता है in the world aimed at undermining the trust in Moscow कि लोग पर भरोसा करना ही बंद कर दे तो ये major allegations है रॉस्पॉंस की बात कर लेते हैं रिस्पॉंस क्या है अगर रिस्पॉंस की बात करें तो Ukraine और जो वेस्ट अलाइज है Ukraine के उन्होंने सिरे से खारच कर दिया है इस आरोप को और ये कहा जा रहा है कि ऐसा कुछ भी नहीं है कि ऐसा मतलब बहुत absurd है कि Ukraine रशिया को रोकने के लिए अपनी ही territories को poison कर देगा inhabitable situation में ले आएगा this is very absurd this is not even मतलब ये idea ही बहुत अजीब है specially जब Ukrainian already recapture कर रहे हैं अपनी territories को on the battlefield Ukrainian अपनी territories वापस ले रहे हैं Russia से तो ऐसे में वो क्यों अपनी territories को intoxicate करेंगे poison करेंगे US, Britain, France they have called Russian allegation as transparently false कि बिल्कुल बेतुका जूटा है जूट है ये और Moscow को वहन भी किया है कि इसको बिल्कुल भी एक प्रीटेक्स की तरह इस्तमाल ना किया जाए तरह से ना वो प्रीटेक्स का मतले भी यहां पर यह हो गया कि पहले ही कुछ एक stage तैयार कर दिया जाए कुछ बढ़ा करने से पहले तो डोंट दू दिस ये भी उनको वान किया गया है Ukrainian President जो है Zelensky उन्होंने सजेस्ट किया है कि Moscow might be using the allegation as to cover for plans for a similar attack of its own तो Zelensky ने तो यहां पर यह कह दिया है कि भाई हो सकता है कि Russia खुद से ऐसा कुछ प्लान कर रहा है उसको cover करने के लिए हम पर allegation लगा रहे हैं हम पर आरोप लगा रहे which quote unquote he is saying if Russia calls and says that Ukraine Ukraine is allegedly preparing something it means one thing Russia has already prepared all this उनका गहना है कि Russia अगर आरोप लगा रहा है कि Ukraine ऐसा करने वाला है तो उसका मतलब एक ही बात है कि वो अलरडी हैसी चीज को प्रिपेर कर चुके है तो सीधा सीधा जो भी allies है Ukraine है उसने इस आरोप को कर दिया है कि ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला और उस तर रशिया ऐसा कुछ प्लान कर रहा हूं आने वाले दिनों में पता लगेगा exactly dirty bomb का इस्तमाल होने वाला है नहीं होने वाला but it is going to be very disastrous in the sense कि almost 10 महीने हो चुके हैं मैंने शुरुआत में आपको आंकडे बताए things are getting out of hand and it should stop now it should stop now चलिए अनकाडमी subscription लेने के लिए दोस्तों आपको सब यूज करना मेरा code NDLIFE10 to avail 10% discount on all your subscriptions यह आप use कर सकते हैं for any subscription on the platform यह code use करके आप best discount avail कर सकते हैं batches शुरू हो रहे हैं हमारे 27 October for all you know 2023 के लिए आप यहां पर compete कर सकते हैं देख सकते हैं कि आप actually कहां stand कर रहे हैं साथ में कुछ prizes भी जीत सकते हैं UCAC 13 November को होने वाली है 11 बजे सुभा description box में details given हैं आप जाकर enroll कर सकते हैं for the same इसी के साथ EMI option is also available जहां पर आपको कोई भी इंट्रस नहीं देना होगा अगर आप loan available करते हैं academy platform पर for subscription now main test series मैं आपको बता दू 79 questions 57 questions directly or indirectly आये थे हमारी test series से तो आप देख लिजी अगर आप test series join करते हैं तो आप definitely अपनी preparation को और जादा बहतर कर सकते हैं यहां पर इसी के साथ last mile last but not the least it is UPSC CSC free interview guidance program for 2022 जहां पर आपको DAF analysis, mock interview sessions, performance evaluation, feedback etc मेलेगा panelists के अगर बात करें तो bureaucrats है top educators है, professors है, जो भी experts है अपनी fields में, GS में वो यहां पर panelists होंगे तो अपनी preparation और जादा बहतर कर लिजे जाए, interview को 100% guarantee के साथ जाए, interview के साथ जाए, interview के साथ and so that you can, you know, make your name in the finalist so that is it from my side, thank you so much don't forget to like, share and subscribe to the channel and also hit the bell icon so that you get notifications about our latest updates thank you so much, God bless